आपका स्वागत है आज हम स्पेर में का पूटी आपार से सम्मन्द इसकी कड़ना करेंगे यह से सम्मन्द दो प्रकार के लेते हैं एक गनात्माद से सम्मन्द और एक रहात्माद से सम्मन्द और इन से सम्मन्दों का जो गहिता की माद की राती है वो जीरों से एक गहिता की माद जो है वो जीरों से एक होती है और इस्पेर्मेंट से तो पोटी आगार से संबंद है इसके जो जैसे प्रशन दिया है कि आपकों की साइफा से आप इस्पेर्मेंट का पोटी से संबंद गुलांग गयातर कीजिए तो इसका जो सूत्र है इसमें X और Y दो चर्प यह जाते हैं इसका जो सूत्र है निकावने का वो है B बराबर 1-6 सिग्मा B स्क्वाइर बड़े एंड कोश्टर प्रेंड एंड स्क्वाइर माइनस एंड यह इसका सूत्र है और इसमें हमें क्या निकालना है यह सिग्मा B स्क्वाइर और एंड यह हमें निकालने हो दिया अब इसको निकालने के लिए हम ज्या करेंगे तो यह दू X और Y यह दू जो चर्प यह नहीं है इनमें पहले हम इनकी रेंकेंग देते हैं जो सत्या सबसे बढ़ी है है हैinkus तो हम फश्ट रहें उससे छोटी इस सेकंध रहें तो जो कम होंनी चली चली आती है इस तरीके से हम आई को देते जाते हैं तो इसमें हम समसे पहले प्जा रिखते हैं और एकस र इसमें आप देने में निस में समसे बड़ी इसके बाद दूसरे दंबार की 31 इसको हम दूसरी एक देंगे 31 से छोटी जो है वो है 27 27 को हम तीसरी एक देंगे इसके बाद 27 से जो छोटी है वो है 22 इसको हम चोथी रेंग देते हैं वाइस के बाद 25 से छोटी जो है वो है 19 इसको हम पांच मी रेंग देते हैं 19 से छोटी 18 इसको हम 6 रैंक देते हैं 18 से छोटी 16 ये 7 इस से छोटी 12 ये 8 12 से छोटी 9 इसको हम देते हैं 9 रैंक और सबसे छोटी संक्या है 6 इसको हम देते हैं 10 रैंक तो ये 10 संक्याई हैं और एको हमने रैंक देती बड़े से छोटे की त्रम में तो सबसे बड़ा इसमें 15 है इसको हमने एक रैंक दी इसके बाद 31 दूसरे नमबर पे है इसको हमने दूसरी रैंक दी इसके बाद 17 जो है 12 को 8 और इसके बाद 9 को 9 और 6 को 10 इस तरीके से हमने इसको रैंक दी है इसके बाद य और और जुसरी प्रकार से हमें X इंको रही जरी है उसी तरीके से हम Y जो भी रैंक देते हैं वगी रैंक दे रैंक सिस्टम है जो सबसे बड़ा है इसको प्रफ़ी रैंक तो इसमें समसे बड़ी संध्या 28 है इसको हम एक रेंट रहें 28 के बार यानि 28 से छोटी संध्या जो है वो है 25 इसको हम दो 25 से छोटी जो संध्या है वो है 21 21 इसको हम देते हैं 3 21 से छोटी जो संध्या है वो है सक्र इसको हम देते हैं रेंग 4 17 से छोटी जो संध्या है वो है 14 पर इसको हम देते हैं रेंक 5 14 से जो छोटी है वो है 11 ये आखे 6 11 से छोटी जो संध्या है वो है लो इसको रेंक देते हैं 7 और 9 से जो छोटी है वो है 6 इसको हम देते हैं 8 6 से छोटी संध्या 5 इसको देते हैं 9 और पास चोटी जो संख्या है वो है दो इसको हम देते हैं इस तरीके से हम रेंग देते हैं वाई आग इसको निकालने के लिए सबसे बड़ी संख्या जो है वो 28 थे और 28 के आगे हम इसको रेंग देते हैं एक 28 जो चोटी संख्या है वो है 25 तो 25 को हम रेंग देते हैं क्यों 25 से चोटी 21 इसको रेंग मिलती है किरी 21 से जो चोटी है जो संख्या 21 से चोटी जो संख्या है वो है 17 तो 17 को हम 4 रेंग देते हैं 17 के बार 14 है तो 14 को 5 में रेंग है 14 से जो चोटी संख्या है 14 से जो चोटी संख्या है वो है 11 और 11 को हमें रेंग दी है 6 11 से जो चोटी संख्या है जिसको हम रेंग देते हैं 7 वो है 9 और 9 से जो चोटी संख्या है 6 उसको हम रेंग देते हैं 8 6 से जो चोटी संख्या है 8 उसको हम रेंग देते हैं 9 और आज से चोटी जो संक्या है दो उसको वेंग दिलियाई दस तो इस तरीके से हमने X, R और Y, R निकाल लियाँ अब हम यहां निकालेंगे X, R, माइनस, Y, R और यह बराबर आजाएगा आपका D D निकालेंगे यहीं इस मैंसे डिफ्रेंड अंतर कितना अब आप देखें X, R मैंसे यह आप बटाएगे तो यह आपका 0 आएगा यह 3 और यह 5 तो यह पाइनस के आपके आजाएगे 2 9 मैंसे 9 गटाएगे तो यह आजाएगे 0 1 से 1 गटाएगे तो यह आजाएगा 0 6 से 4 गटाएगे तो यह आजाएगे 2 7 से 7 गटेगा तो यह आजाएगा 0 5 से 2 गटेगा तो यह आजाएगे 3 और इसमें माइनस 1 यह 10 में से 10 यह जीरो आजाएगा यह माइनस के 2 गटाएगा इस तरीके से यह अगने अटालिया या गटेफेंस निकालिया अगना निकालिया XR और YR से 8 में से 8 गटाएगे तो 0 गटाएगा तीन प्लस के हैं और माइनस के अगर आजिसा उत्र के अगने तो 5 माइनस के हैं तो माइनस 2 गटाएगे 9 से 2 गटाएगे 0 आएगा 1 से 1 गटाएगे तो 0 गटाएगा 6 से 4 गटाएगे 2 गटाएगे 7 से 7 गटाएगे 0 5 से 2 गटाएगा 3 गटाएगा अब दो यहाँ प्लस का और यह माइनस का उपानटे है तो यह माइनस एक आँजा इगा दस में से दसका आएंगे तो जीरो चार प्लस के आएज़ hybrid ऊख के तो यह माइनस दो आजा भाथा है तो यह हम D निकलते आँज़ा है अब अगला जो तो वो है निकालेंगे हम d square क्योंकि हमें निकाला है sigma d square यह संख्या निकालेंगे तो d square में d का हम बर्द कर देते हैं तो 0 का 0 दो का अगर हम करते हैं तो 2 बूनी के 4 माइनस माइनस यह प्लस हो जाते हैं तो यह 4 जाएगा इसके बाद 0 का 0 इसमें 0 का 0 दो दो के 4 0 का 0 तिया दे 9 और यह 1 यह 0 और यह 4 इस तरीके से हम d का बर्द कर देते हैं और यह बर्द d square आता है अब आपने आपर जो निकाने की वो sigma d square बरागा है सिग्मा d square d square यह दो सुनका है इनका हमें योग करना है इनका योग जो है वो sigma d square कहलाता है आएगा तो चार और चार आठ आठ और लोग जो है यह 17, 17, 18, 18, 24, 22 तो सिग्मा d square जो निकाने आता है जो हमें यह निकाना है सिग्मा d square बरागा यह 22 निकान लिए और इसके बाद हमें जो दूसी जो इसमें n निकाना है n है number of sanchya यानि n बराबर 1, 2, 3, 4, 8, 8, 9, 10 यह संख्याई कितनी है दस है तो इसमें n बराबर जो है वो दस आयाता है अब इसमें आप सूत्र आपको मलूम है कि प बराबर 1 minus 6 sigma d square बटे n कोस्टक में n square minus 1 कोस्टक बर इसमें जो संख्याई आई है उनको हम रखनेते हैं और उसकी गणना करते हैं इसका हमने पहले भताया के इस सह संभब्त का में जो मैं इसकी गहर्णता की नहरividades वो zero से ein जीरो से a एक से जदा नहीं आती है और यह दूपरकार के धनात्मक और यह से सम्मंद रिनात्मक भी आ सकता है और दनात्मक भी आ सकता है तो परकार के यह होते हैं अब हम इसमें संद्धार रहते हैं तो P परावबा 1 माइनस यह 6 सिख्मा दी इस्वायर बाइस है तो बाइस गाइस में उहां परेंगे एं दस है एं बरावर दस एं तो एं बरावर यह नंबर और संद्धार तो दस कोश्टक में एं इस्वायर रहा है तें क्यू माइनस क्यू में इस्वायर रहा है तो यह कोश्टक बंद्धार यह सूत्र में हमें संख्याव को रख दिया और अब इनकी हमें करना करनी है तो पी बरावर वन माइनस इसका बाइस को गुआ करेंगे चल से तो यह आएगा एक सो पतिस एक सो पतिस एक सो पतिस यहां का दस और यहां आएगा आपका सो माइनस एक इसके बाँ पी बरावर वन माइनस इस इसमें से कटाए है तो यह 99 आएगा है तो पी वराबर वन माइनस वराट थ्री टू फिर टैंक पोस्टक में यहीं सो किसे यह कटा देते हैं तो यह दिन्यार में आ जाएंगे अब पी वराबर वन माइनस एक जो पतीश मटेश इसका अरुमा करेंगे तो यह नो सो लब्द है यह आएगा ब्रसका वहाँ दिन्यार में करेंगे तो यह जो संक्या है वो नो सो लब्द है आएगे अब हम नो सो लब्द है कवार इसमें तो पी वराबर वन माइनस और यह आएगा जीरो पॉइंट तेरा अब इसमें से यह कटाएंगे तो पी वराबर यह आएगा आएगा आपे जीरो पॉइंट एट से बाएगा और यह संक्या क्या कि यह प्लस का है और यह माइनस का तो प्लस का जादा आएगा यह जो से संबंद है यह धनाजमा का आएगा यानि इसको हम क्या करते हैं यह संबंद जो है वो धनाजमक से संबंद है तो इस तरीके से यह स्पेर में का यह जो गोटी आपार से संबंद है उसको निक्राफते हैं एक बात मैं आपको समझा जेता हूं कि इसमें X और Y यानि प्लस को हो है कि निम्न आप्मों की साहता से आपको इस पेर में का गोटी आपार से संबंद की गलना कीजिए तो X और Y दो संचाइए यह होती है अब संच्यान इसमें या बस दिया है आठ भी दीजा सकती है पाच भी दीजा सकती है छे भी दीजा सकती है देखेंगे आपको प्रस्म के अउसाथ हो भी है या आपको प्लस दी गए अब इसको सबसे पहले के X और Y यानि इसको रेंक में देंगे संख्यां को रेंग की आदाग पर हम इनको रखेंगे तो रेंग देंगे कि इसमें सबसे बड़ी जो संख्या है जो सबसे बड़ी संख्या है उसको हम एक उससे छोटी को दो, उससे छोटी को टी उससे छोटी को चार, उससे छोटी को पाँच य inc e cam में हम rank देटे चले जानेगे शब्से बड़ी संध्यारों को हम पहली rank डेटे x में B और YR xr निकाल लेंगे और yr निकालेंगे यह दोनूंमें हम rank देते हैं इसके बाद दूसरा जो इसमें आता है वह हम та ले defy और D निकालने के लिए xr – il यह है यानि इस संख्या में से इस संख्या आपको गटानी है इसका अंतर निकालना है दोनों का तो अंतर निकालेंगे इस तरीके से तो जैसे इसमें आठ में से 8 है तो 0 यह 3 है यह 5 है 5- के अब यहां मांते हैं तो 1-2 आएगा यहां पर नो से नो गटाएंगे तो जीरू आएगा, एक से एक गटाएंगे जीरू आएगा, छे से चार गटाएंगे दू आएगा, साथ से साथ गटाएंगे जीरू आएगा, पास से दू गटाएंगे तो तीन आएगे, और ये दो प्लस के हैं माइनस का, तीन है तो ये माइनस का, ए इसके बाद 10 में से 10 गए तो 0 और ये 4 माइनस के प्लस के है और 6 माइनस के तो माइनस 2 आजाए अब ये दी निकल गए आता है और दी जब निकल गए आता है तो हम अगली जो दी स्कॉायर निकल देखे हैं इसका हम जो दी है इन संख्याओं का हम वर्ग कर देते हैं तो 0 का तो 0 आएगा दो का 4 आएगा इसी तरी के जिहां 2 है दो का 4 0 0 3 का 9 आएगा सदूर हम एक यह दो माइनस माइनस प्लस हो जाती है तो एक इसी तरी के जिए माइनस दो है प्लस माइनस 2 है इसका जाएगा तो इस तरीके से यह बी स्कॉायर की जो संख्या ये निकल गए आती है अब हम सिक्मा डी स्क्वाइर बराबर यानि हमें जो जामते हैं कि हमें जो निकालना है जो सूत्र है पी बराबर बन माइना सिक्स सिग्मा डी स्क्वाइर बढ़े हैं को स्क्वाइर स्क्वाइर मांडस एक तो हमें एक तो सिग्मा दी स्कॉयर निकाल ले हैं ये संख्या निकाल ली है और एक यूल है वो बेन बढ़ा है ये संख्या निकाल ली है ये हमें इसका दी स्कॉयर का जोग कर लिया तो ये सिग्मा दी स्कॉयर निकल के आ गया ये कूप जो हमने किया चार और चार आठ आठ तो यह सिख्मा डी स्कॉयर बन बर बाइस निकल के आथा है और यह बराबर जो है तो नंबर ओप संध्याई हैं यह कितनी संध्याई हैं तो यह दस है तो यह दस आ जाएगा अब यह हम सूत्र में रखते हों और इसकी गड़ना करते हैं तो पी बारबर 1 6 है इसके forget जिकमाव 20 है वाईस का आनिया वहां करते हैं आशीड की जगए इस्कष नत्ट है यह दस सुभः मायनास टेक यह हो गया अब 6 ौर बाइस इसका वोंहा करेगे तो यह 132 आते हैए बटे यह 10 इसका सुवाइब तो यह 100 आएगा 100 माइन से यह घटाएगे तो यह 90 आएगा 90 में यानि गस्मा उना करते हैं तो यह 990 आएगा 990 का बाहरा रहा एक सुबत्तिक्स में जब देते हैं तो यह 0.13 यह संख्या आथे हैं अब एक से हम यह घटाएगे तो यह आएगा 0.87 यह संख्या निकल के आती है अब यहां दिखने के यह संख्या जो आती है यह प्लस की है माइस की कम है प्लस की ज्यादा है तो 0.88 यह आते है प्लस के तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि यह संबंद जो है वो दनात्मक है किस परकार का है दनात्मक अगर यह संख्या जादे होती ना माइनस आता तो यह रिनात्मक से संबंद कहलाता अगर यह से जादे यह होती वगटाने पर यह माइनस आता तो यह संख्या रिनात्मक होती यानि रिनात्मक से संबंद होता तो इस तरीके से हम इस्पेर मेल का यह जो वोती आतार से संबंद है इसको निकाल सकते हैं अब यह एक चीज और आपको में बतात्मक वाइबाई क्या होता है कि एक प्रश्ण में है जिसे यह X और Y तो जो संख्याएं दे गएन है chores कमें क्याव संख्याओ की बार हो जाती है तो उनका हम किस प्रटा कार से निकाले ज़ें कैसे बेंदे आपके जो चीज आउं है यहा निकालल ओर समझाय कराओं कोई संध्यां आप मान लेजिए छे संध्यां यह से पंद्राइट दाश चे दस बारे आट यह से पंद्राइट दस बारे आट यह से पंद्राइट दस दस बारे और यह आट अब हम यहां पर निकालते हैं एक्स आट अब यहां पर आख देके दर्स अंद्रस नहीं को आट तो यह तो इसमें सबसे बढ़ी शंध्या दू है वो पंद्राइट और पंद्राइट को हम पहले रहें देंदें एक इससे चुटी जो है बारा इसको हम दो नमबर की रहते हैं इसके बाद हम देते हैं तीन और चार अगर यह देखें तो यह दस दो बारा तो इसमें हम जा करें जिन जिन नमबरों पर यह संख्या हैं आ रही हैं तो इसमें को जोड़कर और यह दीर बार भी आ सकते हैं तो जैसे तीन फ्लस चार अब दो रही हैं अगर यह दिन वार रूपीट होता तो जैसे पास्त बें धेर थी प्लस चार प्लस पार गएदेगे तीन का भाग देती अब यहां तो बार रिपीट हो रही है इसलिए दो का भाग देती और किस नम्बर पर हो रही है तीसरे और चोथे नम्बर पर तो इसको हम हम ती प्लस चार दो है इसलिए इसमें दो का भाग में देती वराबर अब यहां यह जो समया साथ प्लस दो इसका जब हम भाग देते हैं तो यह आएगा तीन पॉइंट पांच अब यह जो तीन पॉइंट पांच आए यह हम दोनों के आगे लिखेंगे इसके आगे भी पॉइंट पांच और इसके आगे भी पॉइंट पांच यह संख्या लिख देंगे इस तरीके से लिखेंट के वह हमें इस करना है अब हम अगली संख्या को जो पांच डेंगे जोटा आठ तो इसको रेंग देंगे वह 5, पांच भिए इस से छोटी जो संक्या है वह 6 है तो इसको हम रेंगे 6 तो इस तरीके से double ऐसे ही y में भी यह तो x है और इसी तरीके से y में भी निकाले दाएगे तो इसमें कहने का मसलब यह है कि रिपीट जो सब क्या होती है उसका कितने नंबर पर रो रिपीट हो रही है तो जैसे यहां पर हमें पंद्रया को एक नंबर दिया बारा को दो नंबर दिया अब 10 जो है तो इसरे नंबर पर और चौथे नंबर पर तो 3 और 4 और इसमें 2 का भाग देंगे अगर यह एक नंबर और 10 रिपीट होता तो 3 4 प्लास 5 और इसमें भाग जो देते तो 3 का देते तो यह जो संधिया निकल दी आई तो दोरों के आगे हम वह इस यह संधिया लेखे लिए, 2.5 और 3.5 इसके बाद 10 से छोटी संट्या जो आठ है इसको जो हम रेंगे वो इसे चार से आगे वाले दिन रहेंगे और वो रेंगे भी पांच इसलिए आमने इसको पांच भी रहें तुभी और उच्छे को छटे रहें यह एक्स हो गया इसी तरीके से काम दूसरी जो इसमें दीजा के संटा यह वाइड है आप वाइड है वाइड है वीडिस पंद्रह आठ पंद्रह च्छे पंद्रह यह कर दिया है अब आप देखें इसके सबसे बड़ी पांच निका देंगे वाइड है सबसे बड़ी संटा इसके है बीस इसको हम देंगे एक अब हम इससे फोटी जो सक्का है अंद्रह आपंद्रह इसमें तीन जगे आ रहे हैं किस नुम्मर पे आ रही है दो प्लस तीन प्लस चार एक दो तीन और इसमें तुम्हार रहे हैं वो तीन करें अब हम इसको जोड़ते हैं तो पांच पांच और चार नो पटे यह तीन आप इसके अगे इसके आगे भी तीन निखेंगे और इसके आगे भी तीन निखेंगे अग इसमें यह तीन बार रिपीट हो जांगे है, दो तीन और यह चार, दो प्लस टीन प्लस चार बड़े तीन यह बढ़ सब्सकुद में तो यह तीन आएगा, और इन तीनों के आखी रहां, तीन ही यह एक है लिए रहेों अब इसमें अगली तो अगली रहते हैं तो इस तरीके से कोई संक्या अगर रुपीट होती है जो बार तीन भार तो उस संक्या को इतने नंबर पे आ रही है उसका हम उस नंबरों को जोड़कर और जतनी बार आ रही है उसका हम बार में देलते हैं और जो संक्या आएगी वो उन रिपीट जतनी भी संक्या आ रही हो उनकी आगी बेंग दी जाएगी और बादी का पोसितर जो है वही है कि दी एक्स एक्स आर माइनस य आर बराबर दी निका लेगे और दी का इस्वार आपके दी इस्वारी निका लेगे स्वारी चीज़े हैं केवल ये रिपीट होती है और उनके वेंग के इस प्रकार से दी जाएगी ये आपको बतर है तो ये आपके इस्वार मेरिका आपको भी आपका शिर्समंद है जिसको हम लिकान सब्गे ये आप द्यान रखना ये दो प्रकार के एक धनात्मा और एक अ गावर ये आप ज़डर रखना, ये स exactement आपकी एक या एक से कम आएगी इससे जादा एक से जदा नहीं आएगी क्योंकि हम इसको जाबते हैं कि सैसामंद की जो रिटासक दहिरता की नाम जो होती है जो जीरो से एक तक होती है जीनों से एक तकोर्टी है तो ये एक से ज़्यादा नहीं आता है इसका, जो इसका, अंसर है, ये तनात्मक त्यावर रिनात्मक, दो प्रख्यार से आते हैं, उची जुलों आप दियानता, ये आपके वश्मय ये करता है, इसकी आप रियारी करना दणे बादा. झाल झाल